धन्यवाद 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 धन हम, बबु तेरा धन्यवाद हो, हम, हालेलुईया, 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 हम, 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 तेरा धन्यवाद करते हैं, प्रभू, तेरे नाम की महिमा करते हैं, प्रभू जी आज के दिन तेरे नाम को उचा करते हैं, लुझ अच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च बणाओ दोने धन नहों है जालेदीए जो करें यारे सब्सक्राइ ट्च्रा भल्यो यह जालेऊ कि जीजस थानि जीजस थें यूग जीजस थें जीजस थेंग जीजस Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Excuse me. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. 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 खून की जैजाकार हालिलुया जलाली खून की जैजाकार हो ये शुमसीत अजलाली खून की जैजाकार हो हालिलुया हालिलुया तरे जलाली खून की जैजाकार हो ये शुमसीत तरे जलाली खून को उचा करते हैं खून को उचा करते हैं तरे खून से सने जंडे को उचा करते हैं ये शुमसीत तेरा धन्यवाद हो येशु मसी तेरा धन्यवाद हो येशु मसी तेरा धन्यवाद हो येशु मसी तेरा धन्यवाद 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 येशु मसी तेरा धन्यवाद ये शमसी तेरा धन्यवाद, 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 तेरे लहू की जै, लहू की जै, लहू की जै, लहू की जै, हले ले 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 ले, ले ले लेले, ले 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 Pacific一起 कर desperशaky क agony हालेलुए, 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 हाल अब बास को हालेलुया हलेलुया तैंक यू लोर्ड तैंक यू लोर्ड तैंक यू नोर्ड Lord Jesus, I pray that you will speak to us through your word this morning and Lord that your spirit will enable us to enter into adoring the king of glory worshiping him and extolling his holy name hallelujah holy spirit you will enable us to do so hmm we thank you we thank you we thank you hallelujah Yeshua Messiah in the name of the name of the Lord hallelujah Yeshua Messiah in the name of the Lord hallelujah hallelujah thank you Jesus I will come to you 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 because I was traveling people I will come to you nobody could move a muscle I will come to you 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 hallelujah hallelujah people hallelujah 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 से कुछ लेना देना नहीं है खुदावन का रूँ रूँ लोगों को तोड रहा है हालिलुया तोड रहा है खुदावन का रूँ हालिलुया हालिलुया भाई और बेनों आज मैं कुछ अद्बत बातें पर में शुर के वचन में से आपको बताना चाहता हूँ अगर हम वचन में से पढ़ेंगे तो हम देखते हैं की जब इस्रेली लोगों ने मार्च किया और कनान देश को अपने कबजे में लिया कनान देश परमेशर में इसराइल की मिरास करके दिया था यहोवा परमेशर ने इसराइल के पैदा होने से पहले इसराइल अर्थात यकूब अभी पैदा भी नहीं हुआ था कि यहोवा परमेशर ने उसके दादा के साथ वाचा बांदी इबराहाम के साथ जिसका नाम अबराम था कि यह धर्ती जहां तक तेरी नजर जाती है और वो धर्ती जो है वो इराक के नौर्दन हिस्से तक इरान के कुछ हिस्से सौदी अरेबिया का कुछ हिस्सा और सीरिया लेबनान का कुछ हिस्सा और नौर्दन इजिक्ट ये सारी धरती यहोवा ने वाचा बांध के दी इसराइल को इबराहाम को लेकिन इसका छोटा सा हिस्सा उन्हें मिला अभी आपको मालूं इसराइली लोग जब कनान में आए यहोशु उनका लीडर था तो इसराइली लोग कनान की धरती के उपर कबज़ा ही नहीं कर पाए यहोवा ने उन से ये कहा कि तुम जाओ और उन देंतों को वहाँ पे देंत थे बड़े-बड़े साथ ऐसी जातियां थी भाई यूर बेनो जो कनान में वास करती थी इन सातों जातियों के अंदर हाइब्रिड खून था मिक्स्ट बलड था ये प्यूर हूमन रेस नहीं थे ये जिनेटिकली मॉडिफाइड थे उत्पती की पुस्तक छे अध्याय में जो स्वर्ग दूतों ने वाचर ने इस्तियों के संग संबंद बनाया और हूमन डियने को परवेट किया ये उसी का उसी की लेगसी थे ये अगर आप एक वचन पढ़ेंगे शायद वो प्रेज़तों के काम तेरा ध्याय का उननिस वचन है पढ़ लीजिए प्रेज़तों के काम Acts of the Apostles 13 का उननिस वहाँ पर लिखा है प्रमेशुर ने इन साथ जातियों का बीज नाश किया स्वेम अगर आप पढ़ेंगे यहोशु की पुस्तक बुक अफ जाशुवा उसका पंदरा दे आए खड़िये मेरे संग एक वचन जाशुवा उसका पंदरा दे आए और उसका वचन पढ़ता हूँ आपके लिए मैं जाशुवा फिप्टीन फॉर्टी सिक से सुनें यह सारी लिस्ट है यहाँ पर यह लिस्ट पढ़ियेगा आप लेकिन मैं आपको 46-47 वर्ज पढ़के देता हूँ इकरओन विचिस विद विच इट्स ताउन इट्स विलिज़ेश सारे वो इलाके यहाँ पर दिये गए हैं अगर आप पूरा यहाँ पंदरा धियाए को बीस वचन से पढ़ेंगे यह सारे एशकलाउन का एरिया यह मैं सिर्फ एशकलाउन का एरिया बता रहा हूं आपको एशकलाउन के अंदर पांच शहर हैं जो नफलीमो के शहर हैं यहाँ पे जाइंट है देंट है यहाँ पे मिक्स्ट ब्लड शेतानी बीज और मनुश्य के बीज को मिला के यहाँ पे नई ब्रीड तैयार किये यहाँ पे इन शहरों में जिनेटिक मोडिफिकेशन होता था उस समय जिनेटिकले मोडिफाइड हुमन बिंग तैयार किये जाते थे सूपर सोलजर यह जगा थी वेर दे वर हैचिंग सूपर सोलजर जो इसराइल के संग लड़ाई करें देंट दानव बड़े बड़े नफलीम यह उनका गड़ था यह आपको मालूं एशकलॉन वो एरिया है अगर आप पढ़ेंगे सैमुल की पुस्तक पहला सैमुल उसका तीन चार अध्याएं जब इसराइल पाप में गिरा जब इसराइल ने यहोवा को त्यागा उस समय इसराइल का रोहानी अगवा है एली और एली एक अच्छा रोहानी अगवा नहीं है जब जब आपको अच्छे आत्मिक अगवे नहीं मिलेंगे तब तक आपके जीवन का पतन होगा यह वचन बताता है जब आपको अच्छे आत्मिक अगूए मिलेंगे आपके केवल आत्मिक जीवन की ही तरक्की नहीं होगी आपके भौतिक जीवन की तरक्की होगी आपके कारोबार में तरक्की होगी आपकी उलाद उच्छे मकामों पे पहुँचेगी आपके जीवन के हर पहलू पे आशिश होगी जब आपके आपके जीवन में यहोवा परमेशुर सच्चे अभिशिक अगूँ को भेजेगा हमारे जीवन की कुझी आत्मिक जीवन में है आपकी जॉब, आपका बिजनस, आपका संसारिक जीवन आपका परिवार, आपके बच्चों की एजुकेशन आपके जीवन की हर एक पहलू का कनेक्शन है आपके आत्मिक जीवन से तो एली एक बुरा अगुआ है जो प्रभू के लिए यतनशील नहीं है और उसने धीरे धीरे प्रभू को छोड़ा है और क्या होने लगा है वो बहुत मोटा हो गया और बेमारियों से शाय जकड गया होगा और उसकी अलाद दुष्ट काम करती है यहोवा की खोजी नहीं है और परमेशुर के आगे चड़ाए जाने वाली कुर्भानियों को अशुद करते हैं उसके बेटे और परमेशुर की हैकल के तंबूओं में ही औरतों के संग गलत काम करते है इसलिए यहोवा परमेशुर क्या करता है यहोवा परमेशुर सजा भेजता है और फिलिश्टी उनके उपर चड़के आते हैं और हैकल को तहसनेस करते हैं इसरैलियों को मारते हैं और प्रमेशुर की वाचा के संदूग को लूट के ले जाते हैं तो पहला सेमुल 6 याए के 16 से 18 वचल में अगर आप पढ़ेंगे तो वो अपने देवता के टेंपल में प्रमेशुर के अध के संदूग को रखते हैं गौन देवता जो आधा मचली है आधा हीूमन है जैसे कि हमारे देश में ख्वाजा पीर बोलते हैं उसे लेकिन भाई और भेनो यहोवा के एहद के संदूग को जब देवता के आगे रखते हैं सुबह उठके अपने देवता के द्वार खोल के देखते हैं तो देवता टुकुडो में बटा हुआ है तूट गया है यहोवा के आगे और यहोवा उन फलिष्टियों के फोडे निकाल लेता है फोडे और उनके खेतों को चुहे चट कर जाते हैं उनके खेत खत्म हो जाते हैं तो फलिष्टि डर जाते हैं वो बहुत डरते हैं वो क्या करते हैं सोने के चुहे बनाते हैं और वो जो ट्यूमर निकले होते हैं वो ट्यूमर ऐसे गोल गोल सोने के पत्थर बनाते हैं और एहद के संदूक में रख देते हैं वाचा के संदूक में और वाचा के संदूक को अपनी हदों से पार कर देते हैं तो अगर आप पढ़ेंगे ना पहला सेमुल 16, 16, 16, 16, 20 आगे पढ़ेंगे तो बैत शिमेश के लोग उस एहद के संदूग को देखते हैं और वो मुरख लोग हैं वो परमेशर के एहद के संदूग का धकन उठाते हैं और देखना चाहते हैं अंदर क्या है और प्रभू का बचन बताता है जब वो धकन उठाते हैं तो परमेशर का कहर उतराता है क्योंकि धकन के उपर प्राश्चत का लहू है जो महायाजक प्रती वरश योम की पुर के दिनों डेलता है ताकि इसरेली प्रजा के पाप ढाके जाएं और उस लहू के उपर जो प्राश्चत का लहू है जानवर का लहू है उसके उपर प्रमेशर का आत्मा बाहत करता है प्रमेशर के एहद के सदूक के अंदर देखना बहुत बड़ा खतरा मूल लेना है लेकिन बैट शिमेश की लोग ये काम करते हैं क्योंकि उन्हें यहवा का ग्यान नहीं है और वो उसकता वश प्रमेशर के एहद के संदूक का धकन उठाते है प्रमेशर के एहद के संदूक के धकन के उपर लहू है तो पढ़ लीजिएगा आप हालेलुई तो क्या वचन में लिखा है उसका उन्नीस वचन पहला सैमुल सोला का उन्नीस पढ़ लेंगे तो वहाँ पे लिखा है जब बैच्शमेश के लोगों ने लहू अलग कर दिया और प्रभू को देखने की कोशिश की तो मौत आ गई पचास हजार सत्तर कुछ मैनुस्क्रिप्ट्स में कुछ एरर लगती है औरिजिनल में फिप्टी थाउजन एंड सैवन्टी पीपल डाइड पचास हजार और सत्तर लोग मर गए बिना लहू के आप रमेशर के सनमुख नहीं जा सकते बिना खून के प्राश्चत के हमारे में से किसी की भी ऐसी हिम्मत नहीं है जुर्मत नहीं है कभी अपने आपको इतना पवित्तर इतना धर्मी मत समझिए गा कभी अपको अपने आपको इतना होली मत समझने लगिए गा कि बिना लहू के यहोवा को अप्रोच करें आप यहोवा परमेशर भसम करने वाली आ गया बैट शमिश के लोगों ने बलड क्वलक कर दिया और यहोवा को देखना चाहा भेहानक मौत मिली उन लोगों को hallelujah it is dangerous to approach God without the blood hallelujah for there is no remission of sin without the shedding of blood there is absolutely no remission of sin हालिलूया और हम सब sinful है अगर हम कहें कि हमारे में पाप नहीं तो हम परमेशर को जूटा टहराते है हम अपनी धार मिट्दा से परमेशर को अप्रोच नहीं कर सकते हमारे धरम के सारे काम गले और सड़े चितनों की नाहीं हैं चितनों की तरह है हालिलुया तो भाई और बेनों ये जो एस्किलाउन का एरिया है यहां पे नफलीमों का गड़ है असल में पूरे ही इसराइल की धर्ती के उपर नफलीमों का अनाकीमों का इन शैतानी परजातियों का गड़ था ये मिक्स्ट ब्रीड थे ये प्यूर हियूमन रेस नहीं थे मिक्स्ट थे इनकी अंदर शैतानी जाइंटों का दानवों का खून था और बच्चन में बताया कि प्रभू यहावा कहता था इन सब को मार डालना है हालिलुया मैं पढ़ता हूँ वो बच्चन आपके लिए सुनिये प्रेजतों के काम Acts of the Apostles 13 का उनने सुने ये यहोवा प्रमेशुर की बात है कौन डिस्ट्रॉई कर रहा है यहोवा साथ जातिया हैं जिनको यहोवा नाश कर रहा है सेवन नेशन इन केनन ही गेव ही गेव दियर लैंड एज अन इनहरिटन कितनी कामे हैं ये साथ कामे हैं हाइब्रिड कामे हैं जनेटिकली मॉडिफाइड हैं जनेटिकली मूटेट किये गए हैं ये ओरिजिनल हुमन ब्लड नहीं है ये बनी इस्राइल की मिरास के विरुद्ध में खड़े हैं इस्राइलियों के विरुद्ध में खड़े हैं सुनें यहोशु की यहोशु की पुस्तक उसका ग्यारा अध्यायत यहोशु ग्यारा उसका 21 वचन And Joshua came at that time and cut off the Anakim from the hill From Hebron, from Debir, from Anab and from all the hill country of Judah And from all the hill country of Israel Joshua devoted them to destruction with its city There was none of the Anakim left in the land of the people of Israel Only in Gaza, in Gath and in Ashdod did some remain So Joshua took whole land according to all that the Lord had spoken to Moses And Joshua gave it as an inheritance to Israel according to their tribal allotment And all the land had rest from war Abhi, abhi جو land ہے, उसमें war नहीं हो रही है, rest मिल गई है लेकि वचन क्या बताता है, वचन बताता है कि एशकलोन का सारा एरिया Conquer नी किया जो हुशु नहीं है आपको मालूं, आज भी इसराइल में वहीं मसला है ये एरिया फिलिष्टियों के पास है आज भी एशकलोन का गाजा स्क्रिप्ट आप सुनते होंगे इस जगा आज भी लड़ाई चल रही है ये पलिस्टीनियन टेरिटरी है, वहाँ पे फिलिष्टियों का कबजा है और वही, you know, the same ancient demons, those fallen entities that empowered Ashdod, Ashkelon, they were five cities of the giants the same demonic entities are empowering the Palestinians the Hamas and Al-Qaeda and other terrorist agencies you know they continue firing rockets against Israel they still have the seed there so unless you terminate the seed the demons will come up over and over and over again you have to terminate this hybrid seed once and for all the Lord gave a mandate to Joshua that you must utterly destroy the hybrid seed you would not allow those giants Anakims and their seed all those giant you know Gibrim, Nephilim all those hybrid nations that dwelt in Israel the Lord gave a very very clear mandate to Joshua you must destroy them all but they did let some remain in Ashkelon Ashkelon میں وہ رہ گئے Ashkelon کے area میں وہ آج بھی ہیں وہیں جو جو بدرویں جو جو ڈیمن آپ اپنے جیون میں رہنے دو گے وہ بدرویں آپ کے بیٹوں کو بیٹیوں کو فیس کرنی پڑیں گی آپ کے پوتوں کو ناتیوں کو فیس کرنی پڑیں گی جو جو دشت آتمائیں اپنے جیون میں آپ رہنے دو گے وہ carry forward ہو جائیں گی یہی ہے جسے بعد میں نبی لوگ لکھتے ہیں یہ جو یہاں پہ یہ سیڈ چھوڑ دیا گیا سیپٹر آف ایڈن was in Ashkelon اگر آپ بلٹیشن سائیکلوپیڈیا پڑیں گے Ashkelon تھوڑے سمیں کے لیے تو جہودہ کے اندر تھا لیکن بعد میں independent رہا Ashkelon یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ genetic corruption ہوئی sexual defilement ہوئی آپ کو ایک وچن دینا چاہتا ہوں پڑیئے ایک وچن آپ ایزیکیل 28 کی 18 وچن ایزیکیل 28 میں سب سے پہلی defilement کی بات کی جاری ہے جو heaven میں ہوئی جس defilement کے پیچھے ہاتھ ہے جسے ہم helial کہتے ہیں جس کو Latin translation میں translate کیا رومن کیثلک چرچ نے اس کا نام رکھا لوسیفر لیکن ہیبرو میں اس کا اس entity کا نام جو کی خربم ہے چربم ہے خرب ہے اس کا اصلی نام ہے ہیلیل ہیلیل بن شخار جو جہاں جو جس کا نام وہاں پہ لکھا ہے ایزیکیل 28 میں جشایہ 14 دہائے میں ہیلیل بن شخار ہے وہ original Hebrew میں جس کو لوسیفر کر دیا لوسیفر original text میں نہیں ہے لوسیفر جب رومن کیثلک چرچ نے بائبل کو Latin میں translate کیا انہوں نے ہیلیل کو لوسیفر کر دیا لیکن اس کا نام ہے ہیلیل بن شخار وہ شخار کا بیٹا ہے یہ شخار کون ہے شخار ایک گارڈ ہے کینانائیٹ گارڈ جو مارننگ کو کنٹرول کرتا ہے گارڈ ہو کنٹرولز دا مارننگ اس کا بیٹا ہے بہت سارے بائبل سکارل مانتے ہیں کی لوسیفر یا ہیلیل حسل میں ہائیبریڈ ہے because he is called بن شخار ڈان کا بیٹا he is son of the ڈان ہالیلویہ تو بھائی اور بہنوں بہت ڈیپ ہے کلام ہالیلویہ ہم تو یہ ڈیفائیلمنٹ جو ہے ایزیکیل ٹونٹی ایٹ ایٹین میں ہیبرو ورڈ ہے جس کا مطلب ہے کہ لوسیفر نے ڈیفائیل کیا ہے اور یہ ہیبرو ورڈ ہے H2490 یہ ہیبرو ورڈ ہے شلال تم نے ڈیفائیل کیا ہے بن کو اور آپ کا معلوم یہ جو ورڈ ہے شلال H2490 یہ ورڈ اصل میں سیکشول ڈیفائیلمنٹ کو دکھاتا ہے اگر آپ پڑھیں گے اتپت جنیسیس 49 ورس نمبر 4 جنیسیس 49 4 یہاں پہ روبین کے وشے میں لکھا ہے روبین کیا لکھا روبین کے وشے میں جو کینانائیٹ لوگ تھے وہ سیکشول امورالیٹی کرتے تھے ٹیمپل میں جا کے چھوٹی لڑکیوں کے ساتھ بھی اور کسی بھی قسم کی عورت کے ساتھ اور پھر اپنے دیوتاؤں کو پوجیتے تھے کنانی لوگ اگر آپ پڑھیں گے اگر آپ پڑھیں گے ایڈن ایزیکیل ٹونٹی ایٹ ٹویل ٹو فورٹین پڑھیں گے یہ شیطانی ہاؤس آف ایڈن ہے جو سیکشول پرورجن کو لے کے آ رہا ہے اور وہی اشکلون کے ایریا کے فائیب سٹیز کی اندر یہ شیطانی پوجا ہے آپ کو معلوم ہیرودیس جو راجہ تھا اس کا جنم جو تھا وہ اشکلون میں ہوا وہ یہودی نہیں تھا وہ عیساؤ کے خاندان میں سے پیدا ہوا اور عیساؤ کی لائن میں سے کیا نکلا ہے عیساؤ کی لائن میں سے بھی شیطانی بیج نکلا ہے کیونکہ عیساؤ نے اشمائل کی بیٹیوں کے سنگ شادی کی کنانی عورتوں کے سنگ شادی کی عیساؤ نے یہ دیکھا جب جو برکتیں تھی وہ جیکب کو مل رہی اور عیساق نے اپنے بیٹے جیکب سے کہا کہ تم کنانیوں کی ہتھیوں کی فریزیوں کی زبوسیوں کی گرگش آئٹوں کی مصریوں کی ان کی لڑکیوں سے کبھی شادی مت کرنا تو عیساؤ کو پتہ لگا کہ میرے پتہ کو یہ جو جاتیاں ہیں ہائیبریڈ شیطانی جاتیاں ہیں جن کے اندر نفلیموں کا شیطانوں کا بیج ہے ان جاتیوں کی عورتوں سے میرے پتہ کو نفرت ہے تو اس نے وہی کام کیا جس سے اس کے پتہ کا دل دکھے اس نے انہی عورتوں کے سنگ شادی کی عیساؤ نے لیکن یکوب نے ایسا نہیں کیا یکوب نے اپنی پروجنی کو اپنی فیوچر جنریشن کو اپنی آنے والی جنریشن کو پریزرب کیا اور وہ چلا گیا اپنے ماما کے گھر وہاں سے وہ لیا اور ریچل سے شادی کرتا ہے تاکہ مسیحہ جگت میں آئے جو ہولی سیڈ ہے پویتر بیج ہے شیطان پویتر بیج کے اندر اپنا بیج نہ ڈال جائے بھائی اور بہنوں شیطان ہمیشہ ہائیبریڈ ڈائیزیشن کرتا ہے شیطان کو ہائیبریڈ کرنا ہی پسند ہے بچن میں لکھا پربو کہتے ہیں بیج بونے والا جو تھا اس نے اچھا بیج بویا بھومی میں جب رات کو وہ سو گیا تو شترو آیا آپ کو معلوم وہاں پہ جو اوریجنل گریک ورڈ ہے اس کا مطلب کیا ہے جو بیج اچھا بیج بویا گیا تھا اس بیج کے اوپر اس نے شیطانی بیج بویا ہے سمجھتے آپ کیا مطلب ہے اس نے اصلی بیج کے اندر جو ہے شیطانی بیج ڈالا ہے سوپر ایمپوز کیا ہے ابھی شیطان نے کیا کیا کلیسیا کے اندر جھوٹی سکشائیں بھیجی ہیں جو گریک ورڈ ہے اس کا مطلب ہے سوپر ایمپوز کرنا اس نے شیطانی بیج کو اس بیج کے اوپر ڈالا ہے تاکہ جو جنیٹک کوڈ ہے اصلی بیج کے اندر اسے چینج کیا جائے یہوہ کے کلام میں جنیٹک کوڈ ہے یہوہ کا یہوہ کے کلام کے اندر انفرمیشن ہے ہیون کی یہوہ کے کلام یہوہ کے بیج کے اندر آرہنے ہے سورگ کا یہوہ کا جو بیج ہے اس کے اندر ساری ہیونی ٹیکنالوجی ہے یہوہ کے بیج کے اندر پرامیسز ہیں وائدے ہیں قرار ہیں یہوہ کے بیج کے اندر چنگائی ہے ہیلنگ ہے چھٹکارہ یہوہ کے بیج کے اندر اننت جیون ہے یہوہ کے بیج کے اندر روشنی ہے آنند ہے دھارمکتہ ہے رائچس نس ہے یہوہ کے بیج کے اندر اننت شٹکارہ یہوہ کے بیج کے اندر سورگی برکتیں چھپی ہوئی ہیں اس جنیٹک کوڈ کو شیطان اس بیج کے اندر اپنا بیج گسیڑتا ہے تاکہ یہوہ کے بیج کو جنیٹک موڈیفائی کریں آپ کے آر اینے میں اپنی انفرمیشن ڈالے اس لیے نائنٹین سینچری کی فالس ٹیچنگ جو چرچ کی تھی جس میں امریکہ کا بہت بڑا یوگدان ہے جس میں ایفریقہ کا بہت بڑا یوگدان ہے جس میں برٹن کا بہت بڑا یوگدان ہے فالس ٹیچنگ فالس منسٹری فالس بڑی بڑی منسٹیاں کرنے کی کوشش کی ہے یہوہ کے زندہ کلام جب جب یہوہ کے کلام کو توڑا اور مرورا جاتا ہے تب تک سا جاتی ہے پرطوی کے اوپر ہالیلوئیہ ہیرڈ جویش ہے لیکن جویش نہیں ہے کیونکہ ہائیبرڈ ہے وہ عیساء کا بیج ہے اور اسرائیلیوں کو چٹانے کے لیے آتا ہے مسی کو کروس میں چڑھانے کے لیے آتا ہے ہیرڈ نفلیموں کا بیج ہے شیطان کا بیج ہے ہالیلوئیہ ہسٹری پڑھیں آپ بائیبل کی پوری آپ کو سب کچھ سمجھ جائے گا کیسے ایدومائی لیڈرشپ جو سیپٹر ہے بچن میں وائدہ تھا سیپٹر سے راج دنڈ کبھی لیا نہیں جائے گا لیکن اب راج دنڈ کس کے ہاتھ میں آ گیا ہے جب حیر دیس راج بنا بیٹھا ہے ادومیوں کے ہاتھ میں ادومیوں کی blood line جو ہے شیطانی blood line ہے اگر آپ پڑھیں گے جوسیف اس کی پستک ہے انٹیکوٹی بک نمبر 1 اس کا پیج نمبر 3 14 پڑھی ہے وہاں پہ لکھا ہے harod overtook avenged his enemies and pharisees were very happy with harod because pharisees were sowing false seed pharisees کے اندر شیطانی بھی تھا pharisees بڑے خوش تھے harod سے اور there was a league made between them ان دونوں نے سمجھوتا کی آپ میں and this جو یہ league بنائی نا pharisees نے harod اس کے ساتھ اس سے ایک political party پیدا ہوئی جسے harodian کہا گیا ہے جو pro harod تھے pro harod لوگ جو religious and political alliance بنا harodian کا اور ایک بندہ تھا جس کا نام تھا anthony anthony بہت famous بندہ تھا pharisees نے مل کے ایک alliance بنایا اور آپ کو معلوم harod جو کی ایک راجہ تھا وہ jewish بھی نہیں تھا وہ puppet تھا romans کا اس کے پاس authority تھی وہ high priest کو چنتا تھا اسرائیل میں یروشلم کی temple میں high priest وہ چنتا تھا اگر آپ اس کی book کا page number three sixteen پڑھیں گے تو josephus لکھتا ہے aristobulus کے اتنی بھرشت ہے فریسیوں اور صدوقیوں کی polluted leadership rotten leadership ایک document ہے اس کا نام Damascus document وہ بتاتا ہے کہ فریسی صدوقی پروہیت اور جتنے انہیں وہاں پہ چھوٹے چھوٹے group تھے religious group وہ اتنے بھرشت تھے اتنے گندے تھے سیاست کی گندگی اور دلدل میں گرے ہوئے تھے وہ بری طرح ایڈومائٹ اور فارسی دونوں ایک ہی بن گئے تھے اور یروشلم corruption کا گھر بن گیا یروشلم کی temple corruption کا گھر بن گئی یروشلم کی leadership فریسیوں کی صدوقیوں کی temple کے priest high priest levites سب بری طرح سے corrupt ہو گئے تھے hallelujah 130 page جوسیفس لکھتا ہے great men have gone astray and mighty heroes stumbled from the former time till now because they walked in the stubbornness of their heart heavenly watcher fell because they did not keep the commands of God these people were comparing the Jerusalem leadership with the watcher they did keep the commandments of God perverted them they did not keep the commandments of God but they perverted them herod means hero josephus licked that that josephus watcher came and he got and and he got the he got and he got and and he got और लिखता है कि सिडर ट्री की तरह ये गिर गए पढ़िए एक वचन अमोस नभी की पुस्तक अमोस नभी की पुस्तक उसके दो अध्याय में से एक वचन पढ़ता हूँ अमोस चैप्टर नमबर टू और वर्स नमबर नाइन सुनिए ये अमोरी कौन है ये सारे के सारे फॉलन सीड है शैतानी बीज है इनके अंदर आपको मालूम परमेश और अबराहाम से क्या कहता है उत्पती की पुस्तक पंदरा ध्याय पढ़िए गया पूरा जिसमें परमेश और अबराहाम के साथ यूनिलेटरल कवनेंट बानता है कवनेंट का मतलब होता है दो पक्षी है बाइलेटरल लेकिन यहोवा अबराहाम को सुला देता है और यहोवा खुद वाचा बानता है अबराहाम के साथ तो उसमें यहोवा क्या कहता है कि तेरी कौम चार सो साल गुलाम ठहरेगी जाके चार पीड़ी है क्यों? क्योंकि अमोरियों के पाप का घड़ा भी भरा नहीं ये एमराइट कौन है? ये वोही फॉलन है गिरा हुआ बीज है शैतानी उत्पती की उत्पति की उत्पति चेह द्याय का इनके पाप का घड़ा अभी भराने ये होवा इनको सजा देगा आलेलुया तो यहां पे लिखा है ये जो अमराइट लोग है ये हाईब्रिड है ये शतानी बीज है ये हूमन बीइंग नहीं है ये मिक्स्ट बलड है और इनकी जो उचाई है ये इतने लंबे हैं ट्रीज के जितने लंबे हैं पढ़ लीजिए अमोस दो का नो पढ़िए हिंदी में कह लिखा है सिडर जो है ना सिडर अंग्रेजी में इस द्रख्त का नाम है सिडर ये जो द्रख्त है ये दो सो तीन तीन सो फुट उचा होता है होता था होता है इतनी हाइट थी इन लोगों की पढ़िए हैं यहाँ पर अमोस दो का नो में ये जो हाइब्रिड शेतानी बीज था परमेशर यहोवा ने लेवी विवश्ता में इसरेली लोगों को सेक्शल प्योर्टी सेक्शल रिलेशन्चिप कितना प्योर होना चाहिए सेक्स आउटसाइड मेरिज यहोवा ने प्रोहिबिट किया शादी के बाहर सेक्स जो है वो श्राप है शादी से पहले शादी के बाद भी या तो वो अडल्ट्री है या फॉर्निकेशन है शादी से पहले फॉर्निकेशन है शादी के बाद अडल्ट्री है क्यों sexual purity bloodline को maintain करती है अगर आप sexually pure नहीं हो आपकी bloodline corrupt हो जाएगी आपकी bloodline में शतानी बीज आ जाएगा कर्स आ जाएगा श्राप आ जाएगा आपकी आने वाली पीडियां generation आपके बच्चे बच्चों के बच्चे बच्चों के बच्चे लानत के नीचे आ जाएंगे पेज 133 जोसिफस अपनी बुक में लिखता है कि bloodline की purity is absolute और क्या लिखता है they profaned the temple and they laid with women with bloody discharge क्या लिखता है यहां पे लिखता है कि पेज नंबर 133 पे जोसिफस की बुस्तक book of antiquity book number one page number 133 वो इस्रेली temple के अगों और लेवी परोहतों के विखे में लिखता है वो औरतों के संग लेटते थे जब औरतों को discharge भी हो रहा होता था आपको मालूम यह mensuration का जो blood है इसके अंदर कितना गहरा भेद है जो औरत के mensuration का blood है आपको मालूम जितने प्राचीन कल्ट थे शैतानी काम करने वाले लोग जादूगरी करने वाले लोग जब औरत mensuration करती है उसके अंदर से blood आता है वो उस blood को इकठा करते थे और उसे जादूगरी के लिए इस्तेमाल किया जाता था वो blood को लोग पीते थे उसे अमरत समझा जाता था कई अकल्ट में कई जादू टूना करने वाली जो पुरानी पद्धतियां हैं शैतानी उसके अंदर तो प्रभू ने इसके उपर कितनी purity लेवी विवस्था पुस्तक में और गिंती की पुस्तक में भी है जो इतना अधिक परमेशर एक पुस्तक पुरी लिख दी परमेशर ने इसके उपर क्योंकि प्रभू को पता है अंधकार की ताक्ते शैतानी ताक्ते इन चीजों को इस्तेमाल करेंगी और प्रमेशर के लोगों को एजुकेट करना सिक्षित करना जरूरी है देखिए क्या लिखा यहां पे एक वचन पढ़ता हूँ आपके लिए यहां पे लिखा है एमैन लेवी विवस्था उसका बीस अध्याए का 27 वचन पढ़ रहा हूँ सुने ध्यान से एमैन और अवोमन हुज अमीडियम और अनेक्रोमेंसर शैल शोली वी पूट टू देथ एक औरत जो जदू करती है टूना करती है आतमाओं को बलाती है ऐसी औरत को पत्थर मार मार के मारना है उसको मार देना है दे शेल दे शेल भी स्टोन्ड विद स्टोन्स पत्थरों से उनको मार दिया जाएगा दे बलाड शेल भी अपॉन देम और उनको पत्थर से मारा जाएगा तो उनका खून उनके उपर ही रहेगा इसके 18 वचन से ये जो 20 अध्याय मैं पढ़ रहा हूं इसी 20 अध्याय के 18 वचन, 16 वचन को गराप पढ़ेंगे तो परमेश्वर sexual purity की बात करता है परमेश्वर बता रहा है कि जब एक औरत को cycle है वो किसी की पतनी भी है तो पती को उसके संबंद नहीं बनाना है for the sake of purity for the sake of holiness for the sake of purity of worship for the sake of personal holiness for the sake of bloodline for the sake of maintaining hygiene for the sake of keeping your body healthy and not falling sick समझ रहे हैं आप ठालेलुया लेकिन जो शैतानी मख़ब थे पुराने समय के शैतानी जादूगरी हैं वो मेंसूरेट करती औरत के संग टेंपल के अंदर physical relation बनाते थे, sex करते थे, मेंसूरेट करती मुमन के साथ ये काम किया आपको मैं बताना चाहता हूँ आपने सुना होगा free missionary के विशे में आवाज नहीं आ रही है आपको मेरी आवाज आ रही है प्लीज बताईए हलो आपको आवाज आ रही है हलिलुया आवाज आ रही है आपको मेरी प्लीज बताईए लेवी विश्था बीस की अठारा बीस की सोला ये सब वचन पढ़िएगा आप जो free missionary लोग हैं अकल्टिक लोग हैं जादू करते हैं और एक औरत थी जिसका नाम था मैडम हेलेना बलवासकी मैडम हेलेना बलवासकी वो उस औरत ने हिंदू शाष्टरों का भी अध्धिन किया था इसलाम का भी अध्धिन किया था वो बाइबल भी बहुत अच्छी तरह जानती थी वो जितने प्राचीन कल्ट हैं सुमेरियों के कस्दियों के अकेडियन के बैबलोनियन के और एजिप्ट के सब जादूगरी की पद्धियों को जानती थी और उस औरत ने ही free missionary शुरू किया हेलेना बलवासकी आप को शायद मालूम हो या ना हो उस औरत ने बुक्स लिकी हैं जादूगरी पे बहुत जबर्दस वो बाइबल को भी बड़ी गहराई से जानती थी उस औरत ने इंडिया में हमारे देश में उस समय एक लेड़ी थी जिनका नाम था मिसिस एनी बेसेंट एनी बेसेंट जो थी इंदरा गांधी उनका बहुत आदर करती थी जब आला नेरों भी बहुत आदर करता था बहुत लर्नड लेडी थी वो एनी बेसेंट हेलना बलबासकी की चेली थी और उसने इंडिया में थियोसाफिक सोसाइटी की स्थापना की थियोसाफिक सोसाइटी वो ही कल्ट जादूगरी फ्री मेसनरी वाला जितने पलिटिकल अरीना में लोग होते हैं राजनीती में जितने लोग फिल्म इंडस्ट्री में होते हैं जितने लोग बहुत बड़े-बड़े कार्पॉरेट बिजनस करने वाले होते हैं इन में से ज़्यादा लोग इनके संग जुड़े होते हैं क्योंकि वो जो जादूगरी की पदितियां हैं, फिलम स्टारों को मशूर करती हैं, जिनके बड़े-बड़े बिजनस होते हैं, कॉर्पोरेट, उनके पास अंदा दूंद पैसा आता है, जो सियासी नेता होते हैं, उनको ताकत मिलती है लोगों पर राज करने की, इसलिए ये हलेना बलवासकी की चेली थी, हलेना बलवासकी का आगे चेला था अमेरिका में एलियास्ट क्रॉली, मैंने इन सब चीजों का बहुत गहन अद्धिन किया है, जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, अगर आप पढ़ेंगे, एलियास्ट क्रॉली की पुस्तकें पढ़िये, आप डाकुमेंट पेज 158 पढ़ियेगा, तो आपको पता लगेंगी शैतानी पूजा पदतियां, कैसे ये जो फ्री मिसनरी हैं, ये लोग जब बच्चा पैदा होता है, और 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 जो बलीड करती हैं, उस बलड को ये लोग नेक्टर मानते हैं, अमृत मानते हैं, उसे बहुत सारी अकल्टिक कामों में उस बलड को यूज किया जाता है, आपको मालूम इलियस्टर क्राउली ने क्या लिखा है अपनी पुस्तक के अंदर, मौरल और डॉगमाज में, वो लिखता है, दूने धियान से, क्या कहता हो, वो कहता है, if a male child is born, कहता है, the blood of, the blood of the woman is very precious in these days, male child for sacrifice is best but female is desirable, Elias T. Crowley, 33 degree free missionary can now see all things, after you drink the blood that woman releases during, giving birth to a child or the blood that she releases through her menstruation, if you drink that blood, you know these guys are like vampires, living vampires, they say that you will get the enlightenment, 33 degree की initiation के लिए, 33 degree को initiate किया जाता है, पद भी है उनकी, उसके लिए ये ये ritual करना जरूरी होता है, it's a satanic ritual, और परमेशुर का किलाम देखें क्या कहता है, परमेशुर का किलाम बताता है, कि बलड को पीना, बलड ड्रिंक करना एक बहुत बड़ा सिन है, बलड पीना मतलब DNA पीना, लॉरेंस गार्डन नाम का एक British Free Masonry है, वो पेज नमबर 118 के उपर लिखता है, क्या लिखता है, औरिजिनल स्टार फायर, नेक्टर, औरिजिनल स्टार फायर, नेक्टर, सेक्रेड विमन, सेक्रेड विमन, वो बोलते हारलट्स को, जो टेम्पल के अंदर वेश्याई होती थी, उन्हें सेक्रेड विमन कहा जाता था, तो वो जब मैंसरिट करती है, उनका बलड वो पीते थे, और इसे वो कहते हैं, स्टार फायर, स्टार फायर, वो बिलीव करते हैं, एनुनाकी, अनुनाकी बलड लाइन की औरते, यह कहर मैं, और सब्जक्ट शुरू कर रहा हूँ, तो वो बलड पीते हैं वो, जो की एक शैतानी काम है, हालेलुया, तो यह अकल्टिक, जो लोग है, मैं एक वचन देता हूँ आपको पढ़ें, मैंने आपको अमोस दो नो में दिखाया, कि यह लोग जो जाइंट थे, यह कितने कितने लंबे हुआ करते थे, अमोस दो की नो पढ़के देख लीजिएगा, उनके विशे में लिखा है, अब मैं आपको देता हूँ वचन आईजाया, यह शाया की किताब, उसका 59 चैप्टर निकालें, यह शाया 59, यह शाया 59, और मैं आपके लिए पढ़ता हूँ, वर्स नंबर 5, सुने क्या लिखा यहां पर, जो मैं बात बता रहा हूँ, एशकिलान की, एश्डॉड, गाजा, पांच वो सिटीज, जो जनेटिकली, म्यूटेशन के लिए, जहां पर हाइब्रिड तयार किये जाते थे, जहां पर सीड को मिक्स किया जाता था, शैतान कैसे बीज को मिक्स करता है, शैतान जूटी सिक्षा लाता है, फाल्स टीचिंग, फाल्स डॉक्टरिन, फाल्स अपॉसल को खड़े करता है, फाल्स प्रॉफिट को खड़े करता है, परमेशर के कलाम के उपर जूटे कलाम को सूपरिम्पोज करता है, वो लगता परमेशर का कलाम है, है लेकिन भाई और भेनों वो परमिश्र का कलाम होता नहीं उस कलाम पे शैतानी कलाम को सूपर इंपोस किया होता है सुनें क्या लिखा है यहां पे वर्स नमबर फाईव आईजाया 59 वर्स नमबर फाईव यह शाया 69 पाँच यहां पे लिखा देखिये क्या लिखा है यहां पे यह जिनेटिक मैनिपूलेशन है पढ़ लिजेगा इस वचन को यह शाया 59 का पाँच यह शाया 69 का पाँच वचन यहां पे साप के अंडे अजगर के अंडे उनका जिकर किया जा रहा है यह जो एग को हैच किया जा रहा है यह हाईब्रिड है हाईब्रिडाइजेशन एशकलाउन के पांच शहरों में वो लोग शैतानी विधियों से नफलीमों के बीज को तयार कर रहे थे हाईब्रिड तयार कर रहे थे शैतानी अध्याय प्रेज़तों के काम के उन्नीस वचन में लिखा है वो साथ ऐसी कौमे शेतान ने तयार की जिनोंने इसराइल की मिरास पे कबज़ा कर लिया यहोवा परमेशवर ने जब इबरहाम से कहा यह सारी धरती में तेरे तुझे और तेरी संतान को दूँगा और यह परपेच्वल इन्हेरिटन्स है तेरी संतान का तेरी आने वाली नसलों के लिए सदा की मिरास है तो शेतान ने उसी समय अपना बीज वहां तयार करना शुरू कर दिया और साथ एंट्री पॉइंट थे कनान देश के अंदर वाइदे की धरती जहां दूद और शेयद की धराएं बैती है वहां दाकिल होने के लिए साथ एंट्री पॉइंट से सातों के सातों के उपर ये शेतानी बीज बैठा हुआ था प्रेटों के काम 13 के 19 में लिखा है यहोवा ने उनको मारा उन हाइब्रिड को उनका बीज नाश किया और यहोवा ने इसराइल से कहा इनके संग कोई भी दोस्ती मत रखना इनके संग मेरिजिस मत करना वरना ये शेतानी बीज तुम्हारे भी जीवन में आएगा एशकलॉन में शेतानी सेप्टर था सुने मेरी बात ध्यान से ध्यान से सुनिए प्रमेशर के बचन को गिंती की पुस्तक उसके आप चौबी सध्याए में चलिए गिंती की पुस्तक का चौबी सध्याए और उसका मैं आपको देता हूँ सत्तरा बचन सुने गिंती की पुस्तक चौदा के सत्तरा में क्या कहता है यहां पे नभी यह जूटा नभी है इसका नाम है बिलाम लेकिन इसे ये इसराइल को श्राप देना चाहता है लेकिन जब भी इसराइल को श्राप देने की कोशिश करता है यहोवा परमेशर उसे बरकत में बदल देता है सुने, सोला बचन से पढ़ता हूँ मैं बलकी पंदरा से पढ़ता हूँ बिलाम का ओरेकल है and he took up his discourse and said the oracle of Balaam son of Bior the oracle of the man whose eye is opened कहता Bior के पुतर बिलाम का दर्शन है ये the oracle of him who hears the words of God and knows the knowledge of the most high he who sees the visions of the almighty falling down with his eyes uncovered कहता है कि जो परमेशर के शब्दों को सुनता है जो अत्पवित्र परमेशर का ग्यान रखता है जो महापरतापी का दर्शन देखता है जिसकी आँखें खुली है और क्या कहता है I see him, मैं उसे देखता हूँ but not now, पर अभी नहीं I behold him, but not near मैं उसे देख तो रहा हूँ एक तारा निकलेगा यह कूब में से एक तारा निकलेगा A scepter shall rise out of Israel एक दंडा निकलेगा राज दंड सेप्टर समझते हैं आप क्या होता है राजे के हाथ का राज दंड होता है scepter It shall crush the forehead of Moab and break down the sons of Sheth राज दंड निकलेगा राज करने वाला दंडा दंडा यह राज करने वाला दंडा भाई और बेहनों जो यहोवा परमेशर ने परतिग्या की की यहूदा के हाथ में रहेगा हमेशा हमेशा के लिए और यह दंडा राज दंड कभी दूर नहीं होगा यहूद़ा में से हमेशा राजा पैदा होते रहेंगे हमेशा यहूद़ा में से राजा लोग पैदा होंगे तो सुनिए एक वचन मैं पढ़ता हूँ आपके लिए यशाया 49 का वर्स नमबर 10 सुरी यशाया नहीं उत्पती में से पहले पढ़ता हूँ उत्पती 49, verse number 10 उत्पती 49 का दस सुने ध्यान से नौर दरूलर स्टाफ रूम बिट्विन इस पीट अंटल ट्रिब्यूट कमस तो हिम और तो हिम शल बी अबीडियन्स अब इस पीपल कहता है कि जब तक शिलो ना आए शिलो है ख़दावन येश्य मसी शिलो एक शहर का नाम भी है लेकिन शिलो ख़द ख़दावन येश्य मसी है जब तक शिलो ना आए तब तक राज दंड येउदा के हाथ में ही रहेगा येश्य मसी येउदा के गोतर का बबर शेर है येश्य मसी येउदा में से निकला राजा है जो राजाओं का राजा है और प्रबू का प्रबू है हालेलुया और अनंतकाल तक रज्य करेगा वो कौन खुदावन यश्यू नासरी और राजदंड उसके हाथ में रहेगा तो मैं आपको एक और सेशन में बताऊंगा यह राजदंड कैसे शैतान के हाथ में जाता है पाप की वज़ा से भाई और भेनों पाप की परमेशर हमें रज्य करने के लिए बुला रहा है लेकिन जब हम पाप में गिरेंगे, गंदगी में गिरेंगे हमारे हाथ से राज्य च्छिन लिया जाएगा और वो सेम राजदंड शेतान के लोग अपने हाथ में दे लेंगे समझ रहे हैं मेरी बात आप आपको मालू मैं प्रभू से पूछ रहा था कि प्रभू बताईए शेतान की शक्ती का सुरोत क्या है येश्य मसी की शक्ती का सुरोत था पवितर आत्मा प्रेटों के काम 10 के 38 में लिखा है येश्य मसी पवितर आत्मा की सामर्थ के द्वारा काम करता था हमारी सामर्थ का सुरोत है पवितर आत्मा तो शेतान की सामर्थ का सुरोत क्या था आपको मालू शेतान की सामर्थ का सुरोत क्या है शेतान को उर्जा कहां से मिलती है शक्ती कहां से मिलती है प्रभू ने मुझे बताया जब परमेशर के लोग पाप करते है जब कलीसिया पाप करती है जब परमेशर के अगवे पाप करते है वो पाप शेतान के लिए पावर हाउस है शेतान हमारे पाप से उर्जा लेता है जब प्रमेशर के लोग पाप करते हैं उससे शेतान को एनरजी मिलती है सुन रहे हैं आप मेरी बात आपके पाप के कारण शेतान जैवन्त होगा और मजबूत होगा और समर्थी होगा और शक्तिशाली बनेगा सुनिया मैं आपके लिए पढ़ता हूँ नहेमिया की पुस्तक उसका 13 ध्याए नहेमिया की पुस्तक के 13 ध्याए में से पढ़ता हूँ और उसका 23 बचन से नहेमिया 13 का 23 सुने नहेमिया 13 का 23 से नहेमिया 13 का 25 तक पढ़ रहा हु In those days also I saw Jews who had married ये एश्डॉड क्या है एश्कलॉण का हिस्सा है शेतानी एरिया है ये देखिये शेतान ने क्या किया है इनको खीच लिया है इनको जुईश लोगों को क्योंकि इनों ने इन आउरतों से शादी किया शेतानी आउरतों से तो इनकी भाशा शीन ली शेतान ने इनकी आइडेंटिटी इनकी पहचान शीन ली शेतान ने तो पच्छेस वचेंट में and I confronted them and cursed them and beat some of them and pulled out their hair सुनें, नहेमिया क्या कहता है नहेमिया कहता है, मैंने उनका सामना किया, उनको करस दिया, करस किया, करस यहुदियों को, और कहीं को मारा मैंने, कहीं के बाल खीचे I made them take an oath in the name of God saying, you shall not give your daughter to their son मैंने उनको कसम खिलाई कि तुम अपनी बेटियां इन से नहीं ब्याओगे मैं हरान होता हूँ मसी लोग पता नहीं कैसे अन्य जातियों में अपनी बेटियां ब्याओदेते है उन मसी लोगों की मसीहत की जड़ों के उपर मुझे शक होता है शक नहीं मैं कन्फर्म हूँ कि वो मसी को नहीं जानते वो अन्य जातियों में अपनी बेटियां देते हैं अन्य जातियों की बेटियां अपने घर लाते है क्योंकि वो प्रभू को नहीं जानते क्यां पर क्या लिखा है मैंने कसम खिलाई saying you shall not give your daughters to their sons or take their daughter to your daughter for your sons for yourself पढ़े आगे पढ़ ले ना क्या कह लिखा सुलिमान के विशे में ये शेतानी बीज लाता है शेतान आपके जीवन में शेतानी बीज यहां पे शेतानी practices थी शेतानी काम थे हलिलूया तो मैं एक और बचन देता हूँ आपको पढ़िए मेरे संग जक्रिया नभी की पुस्तक जक्रिया नभी की पुस्तक उसका पढ़िए चैप्टर नमबर नाइन जक्रिया मलाकी से पीछे की और जाएंगे तो जक्रिया मिल रहा है जक्रिया का चैप्टर नमबर नाइन सुने verse number one से पढ़ता हूँ क्या कहता प्रभू the oracle of the word of the Lord is against the land of Hedraq and Damascus in its resting place for the Lord has an eye on mankind and on all the tribes of Israel क्या कहता प्रभू कि यहोगा की आँखें हैं जराइल के उपर क्या कहता प्रभू यहोगा की आँखें इसराइल की एक एक कुतर पर है और Damascus क्या है Damascus Damascus is the resting place Damascus is the resting place यहाँ पर sacrifice किया जाएगा यहाँ एक पुस्तक है उसका नाम है Damascus document एक पुस्तक है आपको online भी मिल सकती है वहाँ पर लिखा है उसके page number 132 में कि Belial shall be unleashed against Israel as he spoke by Isaiah son of Amoz Belial का मतलब है शेतान Damascus document page number 132 कि Belial अर्थाच शेतान release किया जाएगा इसराइल के विरुद्ध में फिर लिखा है as he spoke by Isaiah son of Amoz tear, pit, snare, tear का मतलब जंगली बीज आएंगे और खड़े और जाल तीन चीजे लाएगा शेतान जंगली बीज बोएगा, खड़ा खोदेगा और जाल बिछाएगा three nets by which he catches Israel ये तीन जाल हैं जिनके द्वारा वोश इसराइल को पकड़ता है कैसे कैसे बीज बोएगा जंगली असली बीज के उपर जंगली बीज डाल जाएगा जूटा कलाम भाई और भेनों, जूटा कलाम जूटा कलाम ट्विस्ट किया कलाम तोड़ा मरोडा गया कलाम कलाम को गलत धंग से परपेश किया जाएगा तोड़ मरोड के लोगों को दिया जाएगा और जंगली बीज, जंगली बीज, शेतानी बीज, जनाकारी, हरामकारी, गंदे काम और खड़ा खड़ा भाई और मैंनों खड़ा और जाल बिचाया जाएगा यरुशलम जो था येशु मसी की आमद के समय बीलियल के अंडर था शैतान के नीचे था जुबली की पुस्तक पढ़ियेगा वहां पे क्या लिखा जुबली की पुस्तक में बीलियल अर्थात शैतान का रूफ क्या करता है राइचस्टनस के धारमिक्ता के मारग पे चलने नहीं देता है यहोवा का आत्मा है और बीलियल शैतान का आत्मा है जुबली 15-22 वचर में लिखा है जुबली 15-32 में लिखा है इसरायल पे यहुवा राज करता है दुनिया की कौमों के उपर वाचर राज करते हैं सैवन्टी वाचर उत्वती की पुस्तक और उसके ग्यारां अधहे में मैंने आपको कई बार बता है हालिलूया तो क्या लिखा है दूसरा कुरिंथियों छे अधियाई उसके 14 वचन में दूसरा कुरिंथियों जल्दी से पढ़ें दूसरा कुरिंथियों उसका 6 दियाई निका लिए बार ऐर उसक चौड़ा वचन से क्या कहता यह प्रभू का वचन लिए है जुस्ता कुरूंतियों छे के चौदा से क्या कहता है डूनोट भी आने उकली योक्ट विद अन्बिलीवर्स अन्य जाती के लोग आ विश्वाशियों के संग आसमान जुए में मत जुतो for what partnership has righteousness with lawlessness धार्मिक्ता का अधार्मिक्ता से क्या मेल है what fellowship has light with darkness जोती का धेरे के संग क्या मेल है what accord Christ has with Belial मसी का शतान के संग क्या रिष्टा है what portion does a believer share with unbeliever एक विश्वाशी का विश्वाशी के संग क्या रिष्टा है what agreement has the temple of God with idols यहोवा के मंदिर का है कल का मूर्तियों के संग क्या रिष्टा है we are the temple of the living God हम पवितरात्मा के मंदिर है प्रभू कहता है मैं उनके बीच में रहूँगा उनके बीच में चला फिरूँगा उनका परमेशर ठहरूँगा वो मेरी प्रजा ठहरेंगे इसलिए क्या करत कहता है प्रभू उस गंदगी से बार निकलाओ अलग हो जाओ अशुद चीजों को मत शूओ तब मैं तुम्हें ग्रहन करूँगा तब मैं तुम्हारा पिता ठहरूँगा तुम मेरे पुत्तर और पुत्तरी हैं ठहरोगे भाई और भेनों अगर आप गंदगी अंधकार के कामों में अन्य जाती के बीच में मिक्स होके जीरे हैं पता नहीं लग रहा कि आप कलीसिया हो या अन्य जाती हो तो भाई और मैंनों आपका प्रभू के संग कोई रिष्टा नहीं है आप दोगला जीवन जीरे हो आप अन्य जाती के सारे काम करते हो उनके बीच में ऐसे मिक्स होके रहते हो कि वो स्नेयर जाल बिशाएगा खड़ा बिशाएगा और जंगली बीज लेकर आएगा परमेशर के लोगों को गिलाने के लिए तो आएए हम अपना जीवन चौकसी से जीएं और उन में से बाहर निकलाएं वो दुनिया के रीती रिवाज दुनिया की परंपराएं जो सब मनाते हो गैर कौमों की शादियों में जाके फिल्मी गीत लगा के आप भंगडे करते हो उनकी तरह सारे रीती रिवाज मनाते हो तो काहे के विश्वाशियों मेरे भाई आप तो आपको तो ये वचन समिझी नहीं आया जो मैंने अभी दिया है दुसरा कुरिंतियों 6 ध्या 14 से लेके 17 तक ये बचन तो आपके जीवन में नहीं है न तो काहे के विश्वाशियों भाई दिखावे के बनावटी दो जीवन नहीं जी सकते आप आप दुनिया को खुश कर रहे हो और प्रभू को भी खुश करना चाते हो इट विल नॉट वर्क छोड़ दें वो रीती दिवाज परम पराएं वो काम जो प्रभू के और से नहीं है प्रभू के लिए जीएं हालिलुया प्रभू हम आपके जलाली नाम की मेहमा करते हैं प्रभू आपका सच्चा कलाम मैंने बाट दिया प्रभू जी मैं सच्चे कलाम को दिनो राज से खाता हूं लोगों को और प्रार्थना करता हूँ आंसों के साथ, तूटे दिल के साथ कुदावद, ताकि इन में से किसी के लहू का लेखा मुझे न देना पड़े, ये अपने लहू का लेखा खुद देंगे, अगर सचा कलाम सुनके भी लोग दोगला जीवन जीएंगे, तो फिर प्रभू आपके सा सामने हैं उनका जीवन, आप ही नयाई करेंगे, मैं प्रार्थना करता हूँ कि तेरे लोग सच्चा जीवन जीएं तेरे लिए, एक टांग संसार में दुसरी टांग आपके राज्या में नहीं, बलकि मुकमल रीती से आपके राज्या में जीएं, ऐसी करुणा, ऐसी धया इनके जीवन पे करें खुदावन, हलेलुया, ऐसी करुणा करें खुदावन जी, ऐसी धया करें खुदावन जी अपने लोगों के उपर, सच्चा जीवन आपके लिए जीने के लिए, आपके लिए अगनी से भरा जीवन जीने के लिए, आपके लिए प्रभुजी जलन से भरा, life that is full of zeal, जीने के लिए इनकी सहायता करें मैं आपका खून इन लोगों पे छिड़कता हूँ ख़दावन हालेलुया, आपके नाम की महमा हो, प्रभू ताकि आपके लोग चंगे हो जाएं, रोग बिमारियां, लांतों के जुए तूट जाएं के जीवन से, करुणा करें प्रभू एक एक जन के उपर, मेरे उपर भी दया करें, मेरे उपर भी दया, मेरे घराने पे भी दया करें दयालू पर मेश्वर, मैं अपने आपको, अपने घराने को आपके लहू के साई के नीचे लेकर आता हूँ, जितने आनलाइन एस समय एक एक पे तेरा खून चड़कता हूँ तेरे नाम की मेमा हो ख़दावन येश्य मसी तेरे जलाली नाम के वसीला से इस दूआ को हम मानते हैं आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आज मैं कोशिश करूंगा दो बजे कि हम लाइव करें वीडियो लाइव और एक और जबदस सेशन परमेश्य के कलाम से करें तो प्लीज दो बजे सब लोग जुड़िएगा मैं बीच में आपको मैसेज भी डालूँगा और हम और परमेश्य के बचन को सीखेंगे और संगती करेंगे तो बीच में आपको बहुत आशिश दे सब को जयाएश्य मसी की